हे गाइस, मेरा नाम है anubha, welcome to biology aid और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे algae के बारे में। इस वीडियो में मैंने खूब सारी पिक्चर्स ऐड करी हैं तो पढ़ने में बहुत मजा आने वाला है। एज यूजुअल वीडियो होगा short and based on NCERT। तो चलिए फिर बिना देर करे लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहली बात जो NCERT हमें बताती है algae के बारे में कि ये हैं क्लोरोफिल बियरिंग थैलॉइड ऑर्गेनिजम्स। तो आप जब भी अपने दिमाग में algae को विजुअलाइज करोगे तो आप इसी सेंटेंस से करोगे। अब इस सेंटेंस का मतलब क्या है इसको समझते हैं। क्लोरोफिल बियरिंग यानी ये फोटोसिंथेसिस करते हैं, तो हम कह सकते हैं कि दीज आर ऑटोट्रॉफिक, राइट। आगे बढ़ते हैं तो chlorophyll bearing thalloid organisms, thalloid का मतलब एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसमें रूट, स्टेम और लीफ का कोई डिफरेंशिएशन ना हो। भाई लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि algae लीस्ट इवॉल्व्ड मेंबर्स हैं plant kingdom के, तो इनमें ट्रू रूट, ट्रू स्टेम और ट्रू लीफ एब्सेंट होती है, तो इनकी जो बॉडी है उसको हम थैलस बोल देते हैं। क्लियर? चलिए अब हम फटाफट से algae के कुछ General Characters को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर इनके हैबिटेट की बात करें, यानी ये कहाँ पाए जाते हैं, तो चलिए एक इमेज मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बच्चे बड़े मजे से algae से भरे हुए पॉन्ड में नहा रहे हैं। तो इस इमेज से आप विजुअलाइज कर सकते हैं कि algae फ्रेश वाटर और मरीन वाटर दोनों में पाए जाते हैं। फ्रेश वाटर बॉडीज जैसे कि पॉन्ड और लेक, और मरीन वाटर यानी खारा पानी जिसमें नमक होता है जैसे कि sea. Plus algae brackish water में भी पाए जाते हैं। ब्रैकिश वाटर मतलब फ्रेश और सॉल्ट वाटर का जो मिक्सचर होता है उसको ब्रैकिश वाटर कहते हैं। इसके अलावा algae अनयूजुअल हैबिटेट्स में भी मिलते हैं जैसे कि स्लॉथ बियर के ऊपर। तो अगेन ये है स्लॉथ बियर और इसके फर पे ये जो आप ग्रीनिश कलर देख रहे हैं ये और कुछ नहीं बल्कि algae है। उसके अलावा algae मॉइस्ट सॉइल, स्टोन और वुड पे भी मिलते हैं। और आपने एक एसोसिएशन का नाम भी सुना होगा जिसके बारे में हम काफी बार बात कर चुके हैं, लाइकन। ये algae और फंजाई के बीच में एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है। General Characters में आगे बढ़ते हुए बात करते हैं algae के फॉर्म और स्ट्रक्चर के बारे में। Algae बहुत ही वेरीड फॉर्म्स और स्ट्रक्चर में पाए जाते हैं। ये माइक्रोस्कोपिक और यूनिसेल्युलर हो सकते हैं जैसे कि क्लेमाइडोमोनास, और मल्टीसेल्युलर की बात करें तो इसमें भी अलग-अलग तरह के फॉर्म्स हमें देखने को मिलते हैं जैसे कि कॉलोनियल यानी काफी सारे algae मिलके एक कॉलोनी टाइप की बना लेते हैं जैसे कि वॉल्वॉक्स के केस में होता है।
यहाँ आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि छोटी छोटी डॉटर कॉलोनी से मिलकर वॉल्वॉक्स की एक पेरेंट कॉलोनी तैयार हुई है। इसके अलावा मल्टीसेलुलर algae फिलामेंटस हो सकते हैं। फिलामेंट मतलब इलोंगेटेड थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, जैसे कि यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगायरा में होता है। इसके अलावा मल्टीसेलुलर algae केल्प्स की तरह मैसिव यानी बहुत बड़े भी होते हैं। इस इमेज में आप देख सकते हैं ये सामने फिशेज हैं और इनके पीछे ये जो बड़े से प्लांट लाइक स्ट्रक्चर्स जो आपको दिख रहे हैं वो एक्चुअली केल्प्स हैं, जो एक तरीके के algae होते हैं और ये हंड्रेड मीटर्स तक ग्रो कर जाते हैं, यानी ऑलमोस्ट एक फुटबॉल फील्ड जितने। तो अगर NCERT कहती है कि algae are highly variable in size तो ठीक ही कहती है, राइट? ओके, algae के जनरल फीचर्स में नेक्स्ट बात कर लेते हैं इनके मोड्स ऑफ रिप्रोडक्शन की। तो algae में हमें तीनों मोड्स ऑफ रिप्रोडक्शन देखने को मिलते हैं, वेजिटेटिव, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। सबसे पहले बात करें वेजिटेटिव की, तो आपको इसमें बहुत ज़्यादा कुछ याद नहीं करना है। आपने टेंथ क्लास में फ्रैगमेंटेशन इन स्पाइरोगायरा के बारे में पढ़ा होगा, जहां एक स्पाइरोगायरा फ्रैगमेंट्स में डिवाइड कर जाता है और हर फ्रैगमेंट नया स्पाइरोगायरा फॉर्म कर लेता है। बस वही यहाँ पर है कि algae फ्रैगमेंटेशन के थ्रू वेजिटेटिवली रिप्रोड्यूस करते हैं। इजी। अब बात करें एसेक्सुअल की, तो यहाँ थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। Algae में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो होता है स्पोर्स के थ्रू। ओके, अब algae में स्पोर्स दो तरह के हो सकते हैं, जूस्पोर्स और एप्लानोस्पोर्स। जूस्पोर्स फ्लैजिलेटेड होते हैं, यानी इनमें फ्लैजिला प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ये मोटाइल होते हैं, यानी मूव कर सकते हैं। एप्लानोस्पोर्स अनफ्लैजिलेटेड होते हैं, जिसकी वजह से ये नॉन मोटाइल होते हैं। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो आपको पता होगा कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो गैमीट्स के थ्रू होता है और जब गैमीट्स फ्यूज होते हैं तो वो जाइगोट बनाते हैं। अब algae के केस में गैमीट्स तीन तरीके के हो सकते हैं, आइसोगैमस, एनाइसोगैमस और ऊगैमस। आइसोगैमस यानी फ्यूज करने वाले दोनों गैमीट्स फॉर्म और साइज में सिमिलर होंगे, यानी कि साइज तो सेम होगा ही, और अगर एक पे फ्लैजिला है तो दूसरे पे भी फ्लैजिला होगा, और अगर फ्लैजिला नहीं है तो दोनों पे फ्लैजिला नहीं होगा, राइट। एनाइसोगैमस की बात करें तो इसमें दोनों गैमीट्स साइज और फॉर्म में एक से नहीं होते हैं, डिसिमिलर होते हैं। या तो एक बड़ा होगा दूसरा छोटा, या फिर दोनों सेम साइज के अगर होंगे तो एक फ्लैजिलेटेड होगा और एक नॉन फ्लैजिलेटेड होगा। क्लियर? लास्टली बात करें अगर ऊगैमस की, तो यहाँ दोनों गैमीट्स में से एक बड़ा और नॉन मोटाइल फीमेल गैमीट होगा और दूसरा छोटा मोटाइल मेल गैमीट होगा।
तो ये तो बात हुई algae के कुछ General Characters की। अब आगे जब हम algae के टाइप्स को डिस्कस करेंगे तो आइसोगैमस, एनाइसोगैमस, जूस्पोर्स, एप्लानोस्पोर्स, ये सारे टर्म्स आने वाले हैं, तो आपको इनका मतलब पता होना चाहिए। ऑल राइट, चलिए तो अब हम आ जाते हैं algae के बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट पे, जहां से आपके क्वेश्चंस बनने के बहुत चांसेस होते हैं, क्लासेस ऑफ algae. तो देखिए, algae को फर्दर क्लासिफाई किया गया on the basis of pigment, stored food, cell wall and type and location of flagella. तो आपकी NCERT में एक क्वेश्चन है, what is the basis of classification of algae? तो आप इसके आंसर में ये सारे पॉइंट्स बताएंगे, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बेसिस है algae को क्लासिफाई करने का वो होगा on the basis of pigments. क्यों? क्योंकि पिगमेंट्स देते हैं कलर और algae की क्लासेस के नाम ही कलर के बेसिस पे हैं, जैसे कि Chlorophyceae या Green algae, Phaeophyceae या Brown algae और Rhodophyceae या Red algae. अब हम क्या करेंगे कि ये जो सारे फैक्टर्स हैं जिनके बेसिस पे हमने algae को क्लासिफाई किया है, इनको डिस्कस करके देखेंगे कि ग्रीन, ब्राउन और Red algae के बीच में क्या डिफरेंस है। तो फटाफट से हम तीन कॉलम्स बना लेंगे। ऊपर लिखेंगे Chlorophyceae, Phaeophyceae और Rhodophyceae. इनका कॉमन नेम है Green algae, Brown algae और Red algae. तो चलिए पहले पॉइंट की बात करते हैं, which is pigments. Chlorophyceae में होता है क्लोरोफिल ए और उसके साथ में होता है क्लोरोफिल बी। क्लोरोफिल ए जो है वो बहुत ही कॉमन क्लोरोफिल है जो आपको सभी फोटोसिंथेटिक प्लांट्स में मिलेगा। तो क्लोरोफिल ए और बी, यही दोनों पिगमेंट्स मिलके इस algae को देते हैं ग्रीन ग्रास कलर। अब बात करें अगर Phaeophyceae की, तो यहाँ भी क्लोरोफिल ए तो होगा ही होगा, उसके साथ यहाँ पे होता है क्लोरोफिल सी, जिसकी खास बात यह है कि ये Brown algae और डायटम्स नाम के ऑर्गेनिजम्स में ही प्रेजेंट होता है। साथ में यहाँ पे फ्यूकोजैंथिन नाम का भी एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है जो Brown algae को ब्राउन कलर देता है। बात करें Rhodophyceae की, तो यहाँ पे होता है क्लोरोफिल ए, इससे तो आप बहुत ही फेमिलियर हो चुके हैं। इसके अलावा क्लोरोफिल डी प्रेजेंट होता है जो केवल Red algae में ही पाया जाता है। तो समझ लीजिए रेड, आर ई डी, इसमें होता है क्लोरोफिल डी, राइट। उसके अलावा इन्हें रेड कलर देता है फाइकोइरिथ्रिन नाम का रेड पिगमेंट, तो वो भी यहाँ पे प्रेजेंट होता है।
अब ये तो बात हुई पिगमेंट्स की। नेक्स्ट बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन था स्टोर्ड फूड, यानी कि इनके पास क्लोरोफिल है तो फूड तो ये अपना सिंथेसाइज कर लेंगे, लेकिन उसे स्टोर अलग-अलग फॉर्म्स में करते हैं। Chlorophyceae यानी Green algae स्टोर करेगा स्टार्च के फॉर्म में। स्टार्च क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट की चेन होती है, और कार्बोहाइड्रेट्स क्या करते हैं? एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। Phaeophyceae में लैमिनारिन नाम का एक अलग फॉर्म ऑफ स्टार्च पाया जाता है, जिसकी खास बात यह है कि ये केवल Brown algae में ही मिलता है। उसके साथ साथ Brown algae फूड को मैनिटॉल के फॉर्म में भी स्टोर करते हैं। आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, जिसके पीछे भी ऑल लगता है वो अल्कोहल होता है। तो मैनिटॉल एक स्वीट टेस्टिंग अल्कोहल है। डन। ये सब डिटेल्स आपसे पूछी नहीं जाएँगी, लेकिन ये मैं इसलिए आपको बता रही हूँ ताकि आपको रटना ना पड़े, आप समझ पाओ कि ये क्या चीज़ है, ताकि आप रिलेट करके उसको ईजिली लर्न कर सको। ऑलराइट, नेक्स्ट आ जाते हैं Rhodophyceae यानी Red algae पे। तो यहाँ फूड स्टोर होता है फ्लोरिडियन स्टार्च के फॉर्म में। तो मैम ये फ्लोरिडियन स्टार्च क्या है? ये एक स्टार्च का ही टाइप है जो कि सबसे पहले Red algae में ही डिस्कवर किया गया था। क्लियर? अब फटाफट से नेक्स्ट बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, सेल वॉल किसकी बनी हुई है? तो Chlorophyceae की सेल वॉल बनी होती है सेल्यूलोज की। सेल्यूलोज देखिए बहुत ही कॉमन कंपोनेंट होता है सभी प्लांट सेल्स की सेल वॉल में। Phaeophyceae की सेल वॉल में भी सेल्यूलोज प्रेजेंट होगा, उसके साथ साथ इनमें एल्जिन भी प्रेजेंट होता है। जब अभी हम algae की Economic importance डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे आप देखोगे कि ये एल्जिन हम ह्यूमंस के लिए बड़े काम का सब्सटेंस है। Rhodophyceae की बात करें तो इनकी सेल वॉल में भी सेल्यूलोज होगा, उसके साथ साथ यहाँ होता है पेक्टिन और पॉलीसल्फेट एस्टर्स। ये जो पेक्टिन है ये जैम्स और जेलीज बनाने में बड़ा काम आता है। अभी हम Economic importance में सबको डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, अब आ जाते हैं लास्ट बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन पे, जो कि क्या था? Type and location of flagella. तो देखिए, जैसा अभी हमने General Characteristics पढ़ते वक्त डिस्कस किया था कि अगर फ्लैजेला स्पोर्स में होंगे तो ऐसे स्पोर्स को हम कहते हैं जू स्पोर्स, और गैमीट्स में भी फ्लैजेला होते हैं। तो मोस्टली एल्गीज रिप्रोडक्टिव फेज में ही फ्लैजेला शो करते हैं, लेकिन कुछ algae ऐसे भी होते हैं जिनकी बॉडी नॉर्मली भी फ्लैजिलेटेड होती है, जैसे क्लेमाइडोमोनास। तो चाहे इनकी लाइफ साइकिल के जिस भी फेज में फ्लैजेला प्रेजेंट हो, वो फ्लैजेला Chlorophyceae के केस में 2 टू 8 इन नंबर होंगे, इक्वल इन साइज होंगे और एपिकली प्रेजेंट होंगे, यानी ऊपर की तरफ प्रेजेंट होंगे।
Phaeophyceae के केस में ये थोड़ा कम हो जाते हैं, केवल ज्यादा से ज्यादा दो ही होंगे, अनइक्वल होंगे और लेटरली प्रेजेंट होंगे, यानी साइड में होंगे। और Rhodophyceae की बात करी जाए तो यहाँ फ्लैजिला Phaeophyceae से भी कम होंगे, जीरो, यानी फ्लैजिला एब्सेंट। क्लियर? तो ये तो बात हो गई बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन के सारे पॉइंट्स की। अब जब आप NCERT पढ़ोगे तो वहां पे रिप्रोडक्शन भी इनका डिस्कस किया हुआ है, तो जब NCERT में दिया हुआ है तो हमें भी पढ़ना पड़ेगा। लेकिन सबसे ईजीएस्ट तरीका मैं आपको बताती हूँ, आप बिल्कुल नहीं भूलोगे। देखिए, रिप्रोडक्शन की बात करें तो हमने General Characters पढ़ते वक्त डिस्कस किया था, तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो कि algae में होता है फ्रैगमेंटेशन के थ्रू, वो तीनों ही algae में प्रेजेंट होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। नेक्स्ट है भाई एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो दो तरह के स्पोर्स हमने पढ़े थे, फ्लैजिलेटेड जूस्पोर्स और नॉन फ्लैजिलेटेड एप्लानोस्पोर्स। तो Chlorophyceae में फ्लैजिलेटेड जूस्पोर्स के थ्रू एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, Phaeophyceae में बाई फ्लैजिलेटेड जूस्पोर्स होंगे। बाई मतलब दो। अभी जस्ट हमने फ्लैजिला में पढ़ा था ना कि दो फ्लैजिला होते हैं, तो बाई फ्लैजिलेटेड जूस्पोर्स होंगे। और Rhodophyceae में भी हमने पढ़ा था कि यहाँ तो फ्लैजिला एब्सेंट है, तो यहाँ कैसे स्पोर्स हुए? नॉन मोटाइल एप्लानोस्पोर्स, राइट। चलिए, asexual reproduction done. Last sexual reproduction. तो Chlorophyceae में आइसोगैमस यानी सिमिलर, एनआइसोगैमस यानी डिसिमिलर और ऊगैमस यानी बड़ा नॉन मोटाइल फीमेल गैमीट और छोटा मोटाइल मेल गैमीट, तीनों ही तरीके के गैमीट्स देखने को मिलते हैं। Phaeophyceae में भी एग्जैक्टली सेम चीज है, आइसो, एनाइसो और ऊगैमस तीनों देखने को मिलेंगे। केवल Rhodophyceae में आपको थोड़ा याद रखना है, यहां पर केवल ऊगैमस गैमीट्स होते हैं। ओके, डन। अच्छा, General Characters में हैबिटेट डिस्कस करते वक्त हमने कहा था कि algae fresh water, brackish water और मरीन वाटर तीनों में मिलते हैं, राइट। लेकिन Chlorophyceae फ्रेश वाटर में थोड़े ज्यादा देखने को मिलेंगे और बाकी के दोनों यानी ब्राउन और Red algae हमें मरीन वाटर में थोड़े ज्यादा दिखते हैं। इसीलिए यूजुअली आपको पॉन्ड्स में Green algae बहुत इजीली दिख जाएगा, लेकिन ब्राउन और Red algae देखने के लिए आपको बीचेस के साइड जाना पड़ेगा। अब थोड़ा सा आपके NCERT के डायग्राम्स की तरफ नजर मार लेते हैं और उन्हीं के थ्रू हम algae के एग्जाम्पल्स भी याद कर लेंगे और इनका थैलस कैसा है इसको भी डिस्कस कर लेंगे। एक तीर से दो निशाने, राइट। चलिए, तो Green algae के ये दो डायग्राम्स दिए हुए हैं, एक है वॉल्वॉक्स और एक यूलोथ्रिक्स। तो वॉल्वॉक्स तो भाई हमने डिस्कस किया था, ये कॉलोनियल algae है, यानी कि काफी सारी डॉटर कॉलोनीज मिलके एक पेरेंट कॉलोनी बनाती हैं।
यूलोथ्रिक्स की बात करें तो ये फिलामेंटस होता है, यानी थ्रेड लाइक। तो हम ये कह सकते हैं कि Green algae का थैलस बड़े डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का देखने को मिलता है, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं Brown algae की। तो NCERT में डायग्राम्स दिए हुए हैं लैमिनेरिया, फ्यूकस और डिक्टियोटा के। इन डायग्राम्स में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं कि यहाँ लीफ लाइक फ्रॉन्ड प्रेजेंट है, स्टेम लाइक स्टाइप प्रेजेंट है और root like hold fast present होता है। तो मैम क्वेश्चन ये है कि हम इनको लीव्स, स्टेम और रूट ही क्यों नहीं बोल देते? क्या जरूरत है ये अजीब अजीब से नाम रखने की? ऐसा हम इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ वैस्कुलर बंडल्स यानी जाइलम और फ्लोएम एब्सेंट है। ओके, चलिए अब फाइनली आ जाते हैं लास्ट Red algae पे। तो यहाँ पे हमें दिया हुआ है पोरफायरा और पॉलीसाइफोनिया का एग्जाम्पल, और हम देख सकते हैं कि पोरफायरा शीट लाइक है और पॉलीसाइफोनिया जो है इसका थैलस ब्रांच्ड है। तो ये आप याद रखिएगा। अब फाइनली हम आ चुके हैं लास्ट टॉपिक पे, विच इज Economic importance. बहुत मजेदार तरीके से मैं आपको विजुअली ये टॉपिक सिखाने वाली हूं, तो ध्यान से देखिएगा। तीनों ही algae फूड की तरह हम यूज करते हैं। क्लोरेला Green algae है जिन्हें हम प्रोटीन सप्लीमेंट की तरह यूज करते हैं। ये पाउडर के फॉर्म में आपको मिल जाएँगे, टैबलेट के फॉर्म में मिल जाएँगे और इनको आप अपनी ड्रिंक्स में या खाने में मिक्स करके कंज्यूम कर सकते हैं। उसके अलावा क्लोरेला को एज अ स्पेस फूड भी यूज किया जाता है, यानी एस्ट्रोनॉट्स इनको खाने की जगह कंज्यूम करते हैं because they are really packed with a lot of nutrients. इसके अलावा स्पाइरुलिना भी एक Green algae है जिसको हम प्रोटीन सप्लीमेंट की तरह यूज करते हैं। अब Brown algae की बात करें तो यहाँ लैमिनेरिया और सारगैसम को एज फूड यूज किया जाता है और Red algae में पोरफायरा को एज फूड कंज्यूम किया जाता है। आपने जापानीज सुशी या कोरियन गिम्बाप का नाम सुना होगा, तो उसकी जो आउटर कवरिंग होती है वो ड्राइड पोरफायरा होता है। ऐसे ही ड्राइड लैमिनेरिया जिसको मैंने इस पिक्चर में दिखाया है, इसको भी काफी सारी जापानीज डिशेस में यूज किया जाता है। क्लियर? अब एक पॉइंट और आपको याद रखना है, जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया नाम के दो Red algae से एक सब्सटेंस मिलता है जिसको बोलते हैं अगार, और इस अगार का यूज किया जाता है जैम्स और जेलीज बनाने में। तो ये तो हो गई फूड की बात। अब कुछ दूसरे यूजेस की बात कर लेते हैं, तो नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाते हैं।
अभी जो हमने अगार डिस्कस किया उसका एक यूज और है, इसको एज कल्चर मीडिया भी यूज किया जाता है, यानी लैब्स में बैक्टीरिया को इस पे ग्रो करने के लिए यूज किया जाता है। जैसा आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये रेड अगार है जिसके ऊपर ये जो डिजाइन आपको दिख रही है ये बैक्टीरिया ग्रो हो चुके हैं। क्लियर? अब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट और लास्ट पॉइंट, तो ध्यान से सुनिएगा। हमने सेल वॉल डिस्कस करते वक्त Brown algae में बात करी थी एल्जिन की, और ऐसे ही Red algae से हम एक सब्सटेंस एक्सट्रैक्ट करते हैं जिसको बोलते हैं कैराजीन। तो एल्जिन और कैराजीन से हमें ढेर सारे हाइड्रोकोलॉइड्स मिलते हैं। हाइड्रोकोलॉइड्स क्या हैं? ये वाटर होल्डिंग सब्सटेंसेस होते हैं जिनको कमर्शियली इंडस्ट्रीज में बहुत यूज किया जाता है, जैसे कि paper industries, pharmaceutical, food industry और न जाने कहाँ-कहाँ इन हाइड्रोकोलॉइड्स का यूज होता है। So this is it about economic importance and about this topic. I really hope कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर रहा है तो please help out this channel by clicking the like button and commenting. मैं इस टॉपिक की पीपीटी टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड कर दूंगी, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को सब्सक्राइब कर सकते हैं at t dot m e slash biology aid. आप मुझसे पर्सनली भी कनेक्ट कर सकते हैं on Instagram at biology underscore aid. I'll see you guys soon, and until the next time, stay curious.